हाई बच्चों, आप सबी कैसे हो? जरूर अच्छे हो? आज मैं आप लोगों को रोहीनी हिंदी वैकरण पड़ाने जा रही हैं। ओके बच्चों, आप लोग रोहीनी हिंदी वैकरण का नया अध्ध्य चार को आप लोग निकालिएं। आज मैं नया अध्धाय पढ़ाने जा रही हूं सब्द और बाग क्या क्या और पेज नमबर 24 है ठीक है आप लोग सभी निकालिये अच्छा सब्द हम सब्द और बैंजन को मिलकर सब्द बनाते है आप लोग पढ़े हो आगे का अध्धाय में सवर और बैंजन के बाड़े में तो ये सब मिलके सब्द बनते है सब्द भासा के प्रान होते है सब्द क्या है भासा का प्रान है बिना सब्दों के भासा की कलफ़ना नहीं की जा सकती अब जो मैं आवाज कर रहे हूं जो सब्ध बोल रही हूँ एक एक ठो तो उसी से तो भासा बन रहा है और उसी को सुन के आप लोग समझ रहे है कि मिस टीचर क्या बोल रहा है सिख सब्ध क्या बोल रहा है ठीक है तो प्रत्यक सब्ध का एक मिस्चित और सार्थक अर्थ होता है सब सब जो भी आप बोलोगे उसका कुछ ना कुछ मतलब रहेगा नहीं तो अर्थ नहीं रहने से तो वो सब नहीं बनेगा उसका कोई महत तो नहीं रहता है तो बर्णों का सही मेल सब्द कहलाता है सब्द किसे कहलाता है? बर्ण, बर्ण का सही मेल सब्ध कहलाता है फिर मैं बोल रही हूँ, समझिए बर्ण, जो बर्ण है, अमनों जो सिखा है सारवन्जन उस बर्ण का सही मेल सब्ध कहलाता है बर्ण से मिलकर बने कुछ सार्थक सब्ध है देखिए, धन, धा, प्लासन, धन, धा, एकटा होके क्या बन रहा है धन क प्लास्ला प्लास्मा कलम मैं हम लोग उच्चरित करते है कि कलम तो उच्चरित को देखिए कैसे कर रहे हम लोग कलम कलम तो कलम किसको उज़ कर रहे हम लोग वैंजनो को मिलके हम लोग बोले हैं कलम सेव यह सेव जब बल रहे है अच्छा से सुनिए सेव से ए देखिए इसमें ए का मात्रा लग रहा है ए की तो वो कौन है? स्वर है स ए प्लास व सेव अब यह वो लोग समझ रहे होगे बंदर व अंग की मात्रा है देखिए प्लास्दा प्लास्ट्रा मतलब इसमें स्वर है और बैंजन तो है बोतल देखिए यह वो, वो, ओ, ओ हो रहा है मतलब स्वर को हम लोग बैंजन का साथ ले रहा है बो, प्लास्टा प्लास्ट्रा बोतल चिकू इसमें तो है बैंजन तो है पर मात्रा में कौन है स्वर है देखिए गी की मात्रा उ की मात्रा ये सब कौन है स्वर है स्वर की जो मात्रा है उसको लगा के हम लोग लिखे है तो सर्वेंजन दोनों मिलकर क्या होते है सब्द बनते है उसी को सब्द कहलाते है अभी आपनों को समझ में आया चीकू, लोटा, लो, लास्टा भोडा, भोडा, हाथी देखिए, हा में आ की मात्रा, अथो में बड़ी ए की मात्रा जुक्त हो के क्या हुआ? हाथी अब लोग समझे होगे? ठीक है, अभी हम 26, पेश 26, वाक्य वाक्य सब्द के सही मेल से बनते हैं वाक्य कैसे बनते है? सब्द के सही मेल से बनते हैं हम लोग सब्द उच्छरन करते हैं और वाक्य बनाते सब को जुरा के जुरा के बाक्य जब बनेगा तभी वो समझ में आएगा जब हम आपस में बात करते हैं तो ये कई तरह के वाक्य बोलते है सच मुझ बहुत तरह के वाक्य बोलते है देखिए अभी ये लोग उन बात कर रहा है क्या बोल रहा है हम तो अभी पता नहीं अभी हम देखेगा तब पड़ेगा तब देखो मेरी पतंग कितनी उची उड़ रही है देखो दोनों बात कर रहा है दोनों ज़र मिलके देखो मेरी पतंग कितनी उची उड़ रही है तो ए आड़ाई जिन को समझ में आया हाँ साज बोला है कि उसका पतंग बोद उचा चल गिया है इसके बाद ये चित्रों देखिए आज मैं तुम्हें हरा दूँगा ये बोल रहा है इसको आज मैं तुम्हें हरा दूँगा तो समझ में आया कि आज मैं गिया तो ये सब है सब एक टो ऐसा बाकिय सब को लेके जिसमें हम लोग को समझ में आए कि क्या बोलने मांगता है इस प्रकार हम कह सकते हैं कि वर्ण के सही मेल से सब और सब के सही मेल से वाक्य बनते हैं ये अच्छा से आप लोग याद किजिए क्या बोले हैं इस प्रकार हम कह सकते हैं कि वर्ण, आप लोगो पता है वर्ण सरवन बैंजन बन जिससे क्या होता है सब बनते हैं और ओई सब को अच्छा सब जूड़ जूड़ के हम लोग क्या करते हैं बाक्य बनाते हैं देखिए सब को जूड़ जूड़ के बाक्य बनाया तो ऐसे होता है बाक्य तो बच्चो आप लोग समझे होगे कि इस अध्धाय में सब और बाक्य जो है कैसे बताया गया है मैं चाहती हूँ अब लोग घड में इसको अच्छा से इसको पढ़िए और इसको अच्छा से समझिए ठीके बच्चो